दोस्तों, लंबे घने बालों के साथ साथ बाल बहुत ही ज़्यादा सिल्की, शाइनी और सॉफ्ट हो, ये सभी की इच्छा होती है। आज की वीडियो में जो रेमेडी मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ ना दोस्तों, ये आपके बालों को नेचुरली शाइनी, बहुत ही तेज़ी से सॉफ्ट, सिल्की बनाएगी और आपके बालों को बहुत ही अच्छे से बाउंसी बनाएगी। अगर बाल बहुत ज़्यादा डैमेज है, फ्रेजी है, रफ और ड्राई है तो दोस्तों आपके बालों की ये प्रॉब्लम तेज़ी से बालों से हटाएगी। साथ ही साथ दोस्तों आपकी हेयर की स्कैल्प को इतनी तेज़ी से स्ट्रॉन्ग करेगी कि हेयर फॉल की जो समस्या है बालों में वो भी बहुत तेज़ी से हटेगी। डैंड्रफ वगैरह स्कैल्प में है उसको भी ये आपकी स्कैल्प से हटाएगी। इस रेमेडी को दोस्तों किस तरीके से हमने रेडी करना है, इसके लिए आप वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको पूरी जानकारी वीडियो की मिल पाएगी। दोस्तों अगर चैनल पे पहली बार आपकी वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ बालों से और स्किन से रिलेटेड यूजफुल रेमेडीज मेरे चैनल पे देखने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज की इस रेमेडी को बनाना। दोस्तों सबसे पहले आपने इस रेमेडी को बनाने के लिए पहला इंग्रेडिएंट जो चाहिए वो है दोस्तों मेथी दाना। मेथी दाने में हमारे बालों को बहुत ही अच्छे से रिपेयर करने के, बालों को सिल्की शाइनी सॉफ्ट बनाने के साथ ही साथ हमारे सिवियर हेयर फॉल को कंट्रोल करने के काफ़ी अच्छे गुण होते हैं। इसमें बहुत सारे ऐसे विटामिन, बहुत सारे प्रोटीन और दोस्तों ऐसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं ना जो स्कैल्प को अंदर से स्ट्रॉन्ग करते हैं, जिससे बालों की हर एक परेशानी तेजी से खत्म होती है। इसके इस्तेमाल से आपके बाल जो है बहुत तेजी से बढ़ने के साथ साथ दोस्तों मोटे घने होना शुरू हो जाते हैं। ये आपके डैमेज हेयर को रिपेयर करता है, आपके बालों की जो ड्राइनेस है और रफनेस है उसको बालों से हटाता है। साथ ही साथ डैंड्रफ वगैरह की जो प्रॉब्लम स्कैल्प में है उसको स्कैल्प से हटाता है। आपकी स्कैल्प को बहुत ही तेजी से क्लीन और क्लियर करता है। आपने क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर एक चम्मच मेथी दाना लेना है और दूसरा आपने क्या करना है, फ्लैक्ससीड का इस्तेमाल आपने यहाँ पर करना है, जो कि बहुत ही अच्छे ऐसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं। इसमें ओमेगा थ्री सिक्स फैटी एसिड्स होते हैं जो बालों को सॉफ्ट सिल्की स्मूथ बनाता है और बालों को बहुत ही तेजी से घना करता है। इसके साथ साथ दोस्तों आपके बालों को तेजी से ये ग्रोथ देता है। अगर आपके बाल बहुत ही ज्यादा फ्रेजी हो चुके हैं, बालों की जो चमक है वो खो चुकी है, तो इसके इस्तेमाल से वो तेजी से वापस आना शुरू हो जाती है। साथ ही साथ स्कैल्प को ये बहुत ही अच्छे से मजबूत करता है, जिससे बाल झड़ना आपका रुकता है और बाल जो है वो अच्छी ग्रोथ करना शुरू कर देते हैं। अब दोस्तों इसमें आठ से दस के लगभग आपने क्या करना है, क्लॉव्स डाल दिए, जिन्हें हम लौंग भी कहते हैं, जो कि आपके बालों की स्कैल्प में बहुत ही अच्छे से ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाती है, जिससे हेयर की स्कैल्प को अच्छे न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं और स्कैल्प में बेबी हेयर्स की जो ग्रोथ है वो तेजी से होना शुरू हो जाती है, जिसके साथ साथ बाल बहुत ही मोटे और घने होना शुरू हो जाते हैं। ये आपके बालों की नेचुरल शाइन को बढ़ाता है, खोई हुई चमक वापस लाता है और दोस्तों आपके बालों में ब्रेकेज की परेशानी को ये तेजी से हटाता है। इसके साथ साथ दोस्तों आपके बालों का झड़ना ये बहुत तेजी से रोकता है। आपने क्या करना है दोस्तों, इन सबको एक गिलास पानी डालकर अच्छे से यहाँ पर सोक कर लेना है। ओवरनाइट आपने यहाँ पर इसको सोक करके छोड़ना है ताकि इन सब के जो न्यूट्रिएंट्स है आपको इस पानी में मिल जाए। अच्छे से इसको सोक करने के बाद जब आप नेक्स्ट डे इसको देखेंगे तो दोस्तों क्या है, ये पानी थोड़ा सा थिक होना शुरू हो जाएगा क्योंकि इसमें हमने मेथी दाना और फ्लैक्सीड का इस्तेमाल किया है। किसी भी एक बाउल में आपने इसको स्टेन कर लेना है और दोस्तों स्टेन करने के बाद आपने क्या करना है, इसमें आधा नींबू का रस जो है वो निचोड़ देना है, जिससे आपकी हेयर की स्कैल्प की डैंड्रफ वगैरह की समस्या खत्म होगी और बालों की ड्राइनेस और रफनेस जो है वो खत्म होगी, बाल सिल्की शाइनी करेगा। ये दोस्तों आपकी हेयर की स्कैल्प को क्लीन करने के साथ साथ बालों का जो झड़ना है बहुत तेजी से रोकता है और इसी के साथ साथ स्कैल्प मजबूत होती है तो बालों का ग्रोथ जो है वो भी तेजी से बढ़ना शुरू हो जाता है। आपने दोस्तों अच्छे से इन्हें मिक्स करने के बाद किसी भी टोनर बॉटल में, स्प्रे बॉटल में इसको ट्रांसफर करके ले लेना है और दोस्तों अपने बालों पर इसका जो एप्लीकेशन है आप दिन में दो बार भी कर सकते हैं और समय हो तो दोस्तों तीन बार भी इसका एप्लीकेशन कर सकते हैं। जिस दिन आप हेयर वॉश करना चाहें आप हेयर वॉश के बाद भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और हेयर वॉश से पहले भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप जैसे भी कंफर्टेबल हैं उस तरीके से इसका एप्लीकेशन अपने बालों पर कर सकते हैं। डेली अगर इसको लगाएंगे तो दोस्तों आपके बालों की हर समस्या तेजी से खत्म होना शुरू हो जाएगी, बाल बहुत ज्यादा रफ ड्राई या सिल्की शाइनी होना शुरू हो जाएंगे और अच्छी ग्रोथ भी मिलेगी इसके इस्तेमाल से बालों को, बालों का झड़ना भी रुकेगा। आप दोस्तों इसका एप्लीकेशन एक वीक तक अपने बालों पर करके देखें और इसकी जो बेनिफिट है ना वो आपको चौंका देंगे। इतने गजब के बेनिफिट इस रेमेडी के आपके बालों को मिलना शुरू हो जाएंगे।